Hello friends, welcome back to Khana Hindustani. तो ये देखिए फ्रेंड्स, आज मैंने बनाया है ये मार्केट जैसा Crispy Dosa. जी हाँ, Crispy Dosa किसे पसंद नहीं है। और ये मैंने बनाया है लोहे के तवे पर। ये देखिए, लोहे के तवे पर बनाया जिस पर हम रोटियां बनाते हैं ना रोज़, ये वही तवा है और हैंडल वाला है। ये देखिए, तो इस लोहे के तवे को हम किस तरह से नॉन स्टिक बनाकर इस पर डोसा बना सकते हैं, यही मैं आपको आज सिखाने जा रही हूँ। तो आप भी ये Crispy Dosa बहुत ही आसानी से बना सकते हैं लोहे के तवे पर। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर पहली बार आप मेरे चैनल Khana Hindustani पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बराबर जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। उससे ये होगा कि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो ये मैंने लिया है लोहे का तवा, हैंडल वाला है, जिस पर हम रोटी बनाते हैं। इसको हम बहुत ही अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि जो किनारे होते हैं इस पर अक्सर आटा लगा रह जाता है कभी-कभी। और अगर हम पराठे बनाते हैं तो वो भी किनारों पर कभी-कभी ऑयल लगा रह जाता है, जिसकी वजह से किनारे थोड़े से मोटे हो जाते हैं। तो इसे हमें अच्छी तरह से वॉश कर लेना है, अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है, वरना आपका डोसा यहाँ चिपक जाएगा। तो इसको अच्छी तरह से क्लीन कर लीजिए। ये देखिए, मैंने इसको अच्छी तरह से क्लीन कर रखा है। इसको हम नॉन स्टिक बनाएंगे, वो किस तरह बनाएंगे वो मैं आपको बता रही हूँ। तो सबसे पहले हम तवे पर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे, थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना। इसको हमें ग्रीस करना है, चिकना करना है बस। तो हम इसको अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे, चिकना कर लेंगे चारों तरफ से। आप स्पून की मदद से भी कर सकते हैं, मैंने ब्रश से किया है। जब ये ग्रीस हो जाएगा, चिकना हो जाएगा अच्छी तरह, तो हम टिश्यू पेपर लेंगे और इससे इसे साफ़ कर लेंगे। तो ये चिकना हो चुका है, ये नॉन स्टिक का काम करेगा। अब ये हम इसके ऊपर डोसा बैटर डालेंगे तो चिपकेगा नहीं। और अब हम गैस को ऑन कर देंगे और तवे को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। उसके बाद तवे को गर्म करने के बाद थोड़ा सा ठंडा भी करना होता है, उसके लिए हम पानी की ड्रॉप्स डालेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो गरम तवे को हमें ठंडा करना बहुत ज़रूरी है, तभी डोसा बनता है। तवे के टेम्परेचर को बार-बार ठीक करना पड़ता है। तो अब हम क्या करेंगे, कपड़े से पानी को पोंछ लेंगे। तवे को हमने गर्म करने के बाद ठंडा कर लिया है और गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर दी है। और इसके बाद अब हम डालेंगे बैटर। तवा हमारा बिल्कुल तैयार है डोसा बनाने के लिए, क्योंकि हमने तवे को थोड़ा सा ठंडा भी कर लिया है। तो थोड़ा सा बैटर हमने डाला है, डेढ़ चम्मच डाला है। इसको अब आहिस्ता आहिस्ता गोल गोल इस तरह से घुमाएंगे। बीच में, क्योंकि इस तवे में थोड़ा सा कर्व होता है, इसलिए बीच में हमने कम डाला है बैटर और इसको चारों तरफ से फैला दिया है। ये देखिए इस तरह से।
आप चाहें तो दोबारा से भी ऐसे गोल घुमा सकते हैं और इसकी गोलाई को सही आकार दे देंगे। और अब लो फ्लेम पर हम इसको चारों तरफ से बराबर सेक लेंगे। बीच में से ये ज़्यादा सिक जाता है, इसलिए इसको हम रोटेट करते रहेंगे। दो तीन डोसे बनाने के बाद तवा बिल्कुल तैयार हो जाता है। तो एक दो डोसे आपके ज़रूर ख़राब बन सकते हैं, लेकिन बाद में सारे बहुत अच्छे डोसे बनेंगे। मैंने भी जब ये डोसे बनाए थे तो दो डोसे मेरे भी चिपक गए थे थोड़े से बीच में से, लेकिन बाकी के डोसे बहुत अच्छे बने थे। तो ऑयल इस पर लगा देंगे अच्छी तरह से, और जितना ज़्यादा आपको क्रिस्पी करना है उतना ही आप ऑयल लगाइएगा इसमें। किनारों पर ज़रूर लगाइएगा ताकि डोसा आराम से बाहर आ सके। और ऑयल लगाने के बाद हम इसको चारों तरफ से रोटेट करते हुए सेक लेंगे। चारों तरफ से बराबर सेकिएगा। मेरा बीच में से थोड़ा सा डार्क हो गया था, मैंने ज़्यादा सेक लिया था। चारों तरफ से आपको बराबर सेकना होगा। तो ये मैंने अच्छी तरह से सेक लिया है। अब आहिस्ता आहिस्ता स्पैचुला नीचे लेकर जाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता इसको उठाएंगे। थोड़ा सा मेरा ये डोसा चिपक गया था क्योंकि पहला डोसा था, दूसरा भी थोड़ा सा चिपक गया था। तीसरे डोसे से हमारे डोसे बहुत अच्छे बनने स्टार्ट हो गए थे। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा क्रिस्पी ये बन के तैयार हुआ था। थोड़ा सा बीच में से डार्क है लेकिन है बहुत क्रिस्पी। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और एक बार तवे को दोबारा से हमें टेम्परेचर को ठीक करना होगा। लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे, जो भी ये छोटे-छोटे से टुकड़े रह गए हैं इसे बिल्कुल साफ़ कर लेंगे। अच्छी तरह से क्लीन करना ज़रूरी है तवे को। तो सबसे पहले हम टिश्यू पेपर से साफ़ कर लेंगे इसको। इसके बाद हमें दोबारा वही प्रोसेस करना होगा जो मैंने आपको शुरू में बताया था। तो यहाँ मैंने ऑयल की ड्रॉप्स डालने के बाद इसको पोंछ दिया है और इसके टेम्परेचर को फिर दोबारा से ठीक करने के लिए पानी की ड्रॉप्स इसके ऊपर डालेंगे और तवे को थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और उस पानी को भी साफ़ कर लेंगे। इसके बाद तवा बिल्कुल तैयार हो जाएगा अगला डोसा बनाने के लिए। तो अब दोबारा से हम इस पर डेढ़ चम्मच भर के बैटर डालेंगे और इसको आहिस्ता आहिस्ता गोल इस तरह से घुमाएंगे जैसे मैंने पहले आपको बताया था। परफेक्ट डोसा बनाने के लिए परफेक्ट बैटर की भी ज़रूरत होती है। परफेक्ट बैटर मैंने किस तरह से बनाया है इसकी वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप परफेक्ट बैटर भी बनाइएगा। तो इसको मैंने फैला लिया है। थोड़ा सा इसका कलर चेंज होगा तो हम इसके अंदर ऑयल की ड्रॉप्स डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से चारों तरफ डालेंगे ऑयल की ड्रॉप्स और किनारों पर भी डालेंगे ताकि डोसा बाहर आसानी से आ सके। और इसके बाद अब इसको चारों तरफ से सेक लेंगे, गोल घुमाते हुए सेकेंगे ताकि चारों तरफ से ये बराबर सिक जाए। तो यहाँ ये सिक चुका है। अब स्पैचुला लेंगे और आहिस्ता आहिस्ता इसको इस तरह से उठाएंगे। ये देखिए जिस तरह मैंने बताया है आपको। तो थोड़ा सा ये डोसा मेरा टूट गया था लेकिन बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार हुआ था ये, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी।
तो मैंने बताया था आपको एक दो डोसे आपके इसी तरह के बनेंगे और बाकी के बहुत अच्छे बनेंगे। तो ये देखिए, बीच में से ये थोड़ा सा टूट गया है, लेकिन बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना है। तो अगला डोसा हम अच्छा बनाएंगे। तो तवे को मैंने बिल्कुल तैयार कर लिया है। पहले ऑयल की ड्रॉप्स डाली, फिर उसको पोंछ लिया और उसके बाद पानी का प्रोसेस भी मैंने कर लिया था और उसको भी पोंछ लिया था। और अब हम इसके ऊपर बैटर डाल देंगे और इसको गोल गोल इस तरह से घुमाएंगे, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया है। और इसके बाद इसको सेक लेंगे और ऑयल डालेंगे। तो ये मैंने फैला दिया है और इसको सेक लिया है। ये देखिए इस तरह से चारों तरफ से अच्छी तरह से सिक जाता है ये। आपको जितना ज़्यादा क्रिस्पी करना है उतना ज़्यादा सेक लीजिएगा। और इसके बाद स्पैचुला आहिस्ता आहिस्ता नीचे लेके जाएंगे इस तरह से। ये देखिए जिस तरह मैं बता रही हूँ। तो हल्का सा ये भी चिपकता हुआ लग रहा है, लेकिन चिपका नहीं है ज़्यादा, थोड़ा सा हल्का सा चिपका है सिर्फ। तो ये देखिए इसको हम आहिस्ता आहिस्ता उठा लेंगे। आप चाहें तो इसको पलट भी सकते हैं, दूसरी तरफ से भी सेक सकते हैं। तो ये मैंने और भी ज़्यादा क्रिस्पी कर लिया है इसको। ये देखिए सिक गया है अच्छी तरह से। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। और इसके साथ मैंने सर्व की है नारियल की चटनी, जिसकी वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आप भी लोहे के तवे पर ये डोसे बना सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल Khana Hindustani पर आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बराबर जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मैं ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोस आपके साथ शेयर करती रहूँगी। Okay, bye.